गर्मी के दिनों में बेल का शर्वत रामबान माना जाता है बेल का फल बहुत गुणकारी है यह लू से लेकर कई बिमारीों से पचाव करता है गर्मी ओ के दिनों में शरीर को ठंडा रखता है पाचन क्रिया को दुरुस्त बनाता है जिन लोगों की नक्सीर छूड़ती है उनके लिए भी बेल का शर्बत यानि बेल का जूज काफी फाइदमंद माना जाता है इसको बिल्नू का गया है और यह जो है एक बहुत महत्मन्पाश् dee है बहूत सारह यूज होता है और इसपலEL जू है जी आी ट्रेक में जी इसका बहुत अच्छा- campeah और फासकर जो है इस से जो बेल से जो है अतिसार मेंस जो हैं डाइर्या-dysBA और जिसमें जो है ब्लड भी आता मोशन के साथ उसमें इसको दिया जाता है और इसके जो है कच्छा फल का जो गूदा है उसको अगर निकाल के उसको गरम करके और गूड के साथ अगर कोई पेशन्ट लेता है तो उसमें खासकर जो रक्ताती सार जिसको गा गया है जिसमें लूज मोशन के साथ जो बलड जाता हूं उसमें बहुत ड्रमिक विजल्ट इसके मिलते हैं और इसके अलावा गर्मी के दिनों में बेल का जूस जो है खासकर बिल्लू का इसका जूस जो है बहुत ज्यादा फाइदे मत है और जिससे जो है हमारे बाडी के अंदर जो है इलेक्ट्रोलाइट्स वगरा जो है वो भी कंट्रोल होते हैं वो प्लस साथ में जो है हमारे जो है जी आई ट्रेक के सिस्टम को यह बैलन्स रखता है और डियाडरेशन नहीं होने दिता और सबसे ज्यदा में बाता है कि यह एक बिमारी होती है इसको आईवियस करतें इसमें इसका बहुत अच्छा रोल है और मैंने यह क्रौनिक बिमारी होती है इसका अच्छली बिमारी का ओरीजिन जो है ब्रेन्स से होता है और का असर गट से जियाए ट्रैक्स तो इस केस में मेरा अपना तुजरुवाई यह है कि बेल को बहुत सारी तरीके से बहुत विभिन विदियों से जो है बेल को अगर हम लोग देते हैं ऐसे पेशेंट में तो आईवेस में बहुत ही डियमेटिक रिजल्ट मिलते हैं जो कि यह परी लाइलाज सी बीमारी है जिसका बहुत अच्छा रिजल्ट बहुत सारी पैथिज में नहीं है बट यह पेट के लिए अच्छा चीज है ने पैसे सुगर में मारे बीना चिनी का पी सकते हैं और पेट ठंडा रहा था पुरा दिल लिवर भी मजगूत रहा था इससे देहरदूल से न्यूज 18 लोकल के लिए हिनाज में की रिपोर्ट